नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि मकर राशि पर जो सूर्य ग्रहण होने जा रहा है 26 और 27 तारीख को, उसका परिणाम किस प्रकार से होने वाला है, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, कौन से होंगे शुभ दिन, कौन से होंगे अशुभ दिन, और आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला है, इसके बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों पर सूर्य ग्रहण का जो परिणाम है, प्रभाव है, वो किस प्रकार से होने वाला है, इसके बारे में वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि यदि आपकी मकर राशि है तो ऐसी कौन सी बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखना ज़्यादा आवश्यक है। अगर आपकी मकर राशि है या फिर आपका मकर लग्न है, दोनों के लिए ये जो प्रेडिक्शंस है वो आप ध्यान में ले सकते हो। तो आपकी जो व्यय भाव है, व्यय भाव है उसमें जो धनु राशि है, धनु राशि में ही सूर्य ग्रहण होने जा रहा है। धनु राशि में कई ऐसे ग्रह हैं वो एकत्रित हो गए हैं, जैसे उसमें रवि है, शनि है, केतु है, गुरु भी है और चंद्रमा भी है। तो यह सभी ग्रहों के आपके व्यय भाव में होने के कारण ये जो सूर्य ग्रहण है वो आपके लिए अलग ही प्रकार के कोई बातें हैं वो उभर कर सामने आ सकती है। तो उसके बारे में सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात है, अगर आपने किसी से लोन लिया है, पैसे उधार लिए हैं या फिर ऐसी कोई बात की है तो उसके बारे में स्ट्रेस या टेंशन आपको आ सकता है। जैसे मैंने कहा कि ये जो सूर्य ग्रहण है वो 26 और 27 तारीख तक है, लेकिन इसका जो प्रभाव होगा वो 22 तारीख से लेकर करीबन 28-29 तारीख तक ये जो ग्रहण है इसका प्रभाव देखा जाएगा। तो ये जो पूरे 7-8 दिन है, इन 7-8 दिनों में इसका जो प्रभाव है वो आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर आपने किसी को लोन दिया है, किसी से लोन लिया है, पैसे लिए हैं, उधार लिए हैं, या फिर किसी को विटनेस भी विटनेस भी रहे हो, या फिर कोई प्रॉमिसेस की है, कमिटमेंट की है, तो सभी के बारे में ये जो संपूर्ण दिन है 8 से 9 दिन, वो आपको स्ट्रेस में डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेंशन या स्ट्रेस आ सकता है, उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। हालांकि जो स्ट्रेस या टेंशन 7-8 दिनों तक रहेगा, इसके बाद इसके जो मतलब इंटेंसिटी है वो काफ़ी कम हो जाएगी, लेकिन इन 8 से 9 दिनों में यह बात उभर कर सामने आ सकती है। और इन आठ सात आठ दिनों में किसी भी प्रकार के लोन या फिर जो पैसे है वो किसी से भी उधार नहीं लेना। अगर लेते हो तो आप वो चुका नहीं पाओगे, तो ये बात भी आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हो जाती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आपका विवाह हुआ है, अगर आप शादीशुदा हो, तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे, उनके साथ भी किन्हीं बातों को लेकर मतभेद वगैरह हो सकते हैं, है। हालांकि जो बातें हैं वो छोटी हो सकती है, लेकिन वो जो बातें हैं वो आगे बढ़ती जाएगी और थोड़े से आपके मन में कॉम्प्लिकेशंस वगैरह आ सकता है, कॉम्प्लेक्स वगैरह आ सकता है। तो जो भी विचार आपके जो पार्टनर रहेंगे उसके बारे में अगर आपके मन में आते हैं तो उससे थोड़ा सा दूर रहिए, क्योंकि ये जो विचार है वो नेगेटिव हो सकते हैं और वो तात्कालिक हो सकते हैं। मतलब जैसे ये दिन ख़त्म हो जाएंगे, जो ग्रहण के जो संपूर्ण दिन है वो ख़त्म हो जाने हो जाने के बाद आपको लगेगा कि आपने जो भी सोचा था वो कितना गलत था। तो छोटी मोटी बातों के लेकर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनसे आप ज़्यादा ये नहीं करना, विरोध में नहीं जाना। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, उनके सेहत के बारे में भी ऐसी कोई प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस उभर कर सामने आ सकती है जो कि इससे पहले आपने नहीं देखी थी। उसी प्रकार आपके खुद के स्वास्थ्य के बारे में भी ऐसी कोई लक्षण दिखाई दे सकते हैं जो कि आपके लिए थोड़े से चिंताजनक हो सकते हैं, लेकिन उसके बारे में ज़्यादा चिंता नहीं करना, क्योंकि बेसिकली ये जो लक्षण रहेंगे और उसकी जो इंटेंसिटी रहेगी वो आठ से दस दिनों में ज़्यादा रहेगी। धीरे धीरे आगे जाके ये जो बातें हैं वो कम होती जाएगी, क्योंकि ये जो राहु केतु का जो भ्रमण होता है या फिर जो ग्रहण कालावधि हम जैसे कहते हैं, उसमें जो व्यक्ति होता है वो ज़्यादा भ्रमित होता है, मतलब जो दिखता है वो इतना सही में नहीं रहता। जैसे ये इसका जो इंटेंसिटी वो निकल जाती है तो उसके बाद आपकी जो साइकी है, आपकी जो मानसिकता है वो नॉर्मल जो हो जाती है। तो ऐसी अगर कोई बात है जिससे जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा आपके मन में डर बैठा है, तो वो धीरे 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 जैसे ही टाइम निकलते जाएगा, समय निकलते जाएगा, उसकी जो इंटेंसिटी वो कम होती जाएगी और आपके मन का जो डर है, जो वहम है, वो भी कम होते हुए नजर आएगा। तो उसके बारे में ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना। तो ये सभी बातें हैं, जैसे मैंने कहा कि फाइनेंशियल फ्रंट पर और आपके खुद के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक है। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, ये भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है, अगर मकर राशि के कोई व्यक्ति सरकार सरकारी नौकरी में है और अगर वो आउट ऑफ the way जाके कोई काम करते हैं, मतलब कभी-कभी पैसे लेकर लेन देन, पैसे का लेन देन रहता है, तो अगर, हालांकि ये जो बात है वो गलत है, लेकिन अगर ऐसे ही किसी बात में आप इन्वॉल्व हो तो आपको फंसने के बहुत ही ज़्यादा आसार बनते हैं और फंस भी जाओगे, क्योंकि यह जो ग्रहण है वो आपके लिए कुछ अलग ही, जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा कि ये जो ग्रहण कालावधि है वो आपके लिए कुछ अलग ही बातें उभर कर सामने आ सकती है। तो अगर ऐसी बात होती है तो थोड़ा सा पीछे रहना, और या या फिर अगर इसके पीछे अगर आपने ऐसी कोई बात की है तो उसकी संदर्भ में जो भी बातें हैं वो इन दिनों में उभर कर बहुत मायने में सामने आ सकती है। तो अगर ऐसी कोई बात होने वाली है तो इससे थोड़ा सा पीछे रहना, क्योंकि ये जो ग्रहण कालावधि जो मैंने आठ नौ आठ से नौ दिन बताए उसमें फंसने के बहुत ही ज़्यादा आसार बनते हैं। तो दोस्तों ये था मकर राशि पर यह जो सूर्य ग्रहण होने जा रहा है उसका असर क्या होगा उसके बारे में चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसकी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।